नमस्कार स्वागत है आप सभी का टेनपी नीज में और मैं हुआ आपके सैथ मिशा सिंग राकी सावंद अपने शादी शुदा जिंदिगी को ताक पर रहकर पते आदिल खान दुरानी को सजा दिलाने की हर संभव कोशिश कर रही है इसे बीच राकी ने अपने मिसकरेज का दर्द बया किया है देखें ये रिपोर्ट ड्रामा क्वीन राकी सावंद की जिंदिगी में आए दिन ड्रामों की भरمार रहती है कभी वो टेलिविजन में ड्रामा करती दिखाई देती है तो कभी वो खुद ही एक ड्रामा बन जाती है आजकल अपनी शादी को लेकर राखी काफी परिशान है राखी की परसनल लाइफ मुश्किलों में घिर गई है राखी ने अपने पती आदिल पर गंभीर आरोप लगाते हुए उसे सलाखों के पीछे भेज दिया है कई बार मीडिया से मुखातिब होकर राखी ने अपने पती के कई रास खोले और अपने पती की हरकतों को जनता के सामने एक्सपोज किया हाल ही में راکھی ने एक बार फिर अपने मिस्कैरिज के बारे में खुल कर बात की और अपना दर्द बया किया राखी सावंत ने बताया कि पिछले दिनों वो प्रेगनन्ट सी लेकिन उनका मिस्कैरिज हो गया है राखी के समर्थन में कई अभिनेता सामने आ रहे हैं जो राखी का खुल कर साथ दे रहे हैं वहीं दोस्तों के साथ साथ राखी के दुश्मन भी इस दुख की घड़ी में राखी के साथ खड़े दिखे शरलिन चोपड़ा और राखी की तीखी लड़ाई किसी से छिपी नहीं है लेकिन शरलिन सब कुछ भूल कर राखी के दुख में उनको सहारा देने आगे आई वही खुद पर लगे आरोप पर राखी के पती आदिल ने कुछ खास प्रतिकिरिया नहीं दी है लेकिन इस पूरे मामले में आदिल ने एक पोस्ट कर खुद को निर्दोश बताया और जनता से सिर्फ एक पक्ष जान कर फैसला ना करने की अपील की वहीं आदिल ने राखी पर भी कई सारे आरोप लगाए उसी पर राखी ने बोला कि अगर आदिल सच बोल रहा है तो उसे मीडिया के सामने आना चाहिए और सबसच बोलना चाहिए आदिल और राखी के बयानों के बाद अब ये तो वक्त ही बतायेगा कि कौन सच्चा है और कौन जूटा और उनकी ये बाते पुरानी बातों की तरह कोई ड्रामा तो नहीं है वे रिपर TNP News